Good morning students, online class में आपका फिर से स्वागत है। तो बच्चों, पिछली क्लास में आपने काव्य खंड का पाठ रैदास के पद सीखा था। आज मैं आपको गद्य खंड का पाठ दुख का अधिकार पढ़ाऊंगी, जो कि लेखक यशपाल जी द्वारा रचित है। तो पाठ को समझने से पहले लेखक यशपाल जी का संक्षिप्त परिचय जानेंगे, जो कि पाठ्यपुस्तक स्पर्श में वर्णित है और इस प्रकार है। चूंकि लॉकडाउन के समय आप लोगों के पास पाठ्य पुस्तक नहीं है, इसलिए मैं पाठ्य पुस्तक में वर्णित यशपाल जी का जीवन परिचय दिखाते हुए उसका वाचन कर रही हूँ। आपको भी समय का सदुपयोग करते हुए इसको पढ़ते रहना है, जो कि इस प्रकार है। यशपाल जी का जन्म फिरोजपुर छावनी में सन 1903 में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा स्थानीय स्कूल में और उच्च शिक्षा लाहौर में हुई। यशपाल जी विद्यार्थी काल से ही क्रांतिकारी गतिविधियों में जुट गए थे। अमर शहीद भगत सिंह आदि के साथ <clears throat> मिलकर इन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया था। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन यानी इन्होंने आज़ादी दिलाने में भी अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। अब हम समझते हैं यशपाल जी की प्रमुख कृतियों के बारे में। कृतियां, कृतियां क्या होती है बच्चों? कृतियां मतलब रचनाएं। इनके द्वारा कौन कौन सी रचनाएं लिखी गई है वो पाठ्य पुस्तक में वर्णित इनके जीवन परिचय के द्वारा समझते हैं। इनके द्वारा रचित रचना है देशद्रोही, पार्टी कामरेड, दादा कामरेड, झूठा सच तथा मेरी तेरी उसकी बात। ये तो सभी के सभी उपन्यास है। ज्ञानदान, तर्क का तूफान, पिंजड़े की उड़ान, फूलों का कुर्ता, उत्तराधिकारी, ये इनका कहानी संग्रह है। और सिंहावलोकन इनकी आत्मकथा, आत्मकथा जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, बायोग्राफी। मेरी तेरी और उसकी बात पर यशपाल जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। यशपाल की कहानियों में कथारस सर्वत्र मिलता है। वर्ग संघर्ष, मनोविश्लेषण और पैना व्यंग्य इनकी कहानियों की विशेषताएं। यशपाल जी यह मानते रहे हैं कि समाज को उन्नत बनाने का एक ही रास्ता है सामाजिक समानता, और सामाजिक समानता के साथ साथ आर्थिक समानता भी होनी चाहिए। यशपाल ने अपनी रचनाओं में हिंदी के अलावा उर्दू और अंग्रेजी के शब्दों का भी बेहिचक प्रयोग किया है।
अब हम कहानी के बारे में, जो कि यशपाल जी के द्वारा रचित कहानी हमारी पाठ्य पुस्तक में वर्णित है, दुख का अधिकार, उसके बारे में समझते हैं। ये जो कहानी है यशपाल जी द्वारा रचित, ये देश में फैले अंधविश्वासों और ऊंच नीच के भेदभाव को बेनकाब करते हुए यह बताती है कि दुख की अनुभूति सभी को समान रूप से होती है। यह कहानी धनी लोगों की अमानवीयता और गरीबों की मजबूरी को भी पूरी गहराई से उजागर करती है। सही है कि दुख सभी को तोड़ता है, तोड़ देता है मतलब लोग टूट जाते हैं। दुख में मातम यानी दुख मनाना हर कोई चाहता है। दुख के क्षण से सामना होने पर यानी दुख आने पर सभी अवश, लाचार या मजबूर हो जाते हैं। पर इस देश में ऐसे भी अभागे लोग हैं जिन्हें न तो दुख मनाने का अधिकार है और न ही अवकाश। इस कहानी, इस पंक्ति या इस वाक्य का आशय यह है कि आज भी हमारे देश में ऐसे लोग हैं जिनको ये दुख मनाने का राइट या अधिकार नहीं है। क्यों? क्योंकि हाँ, वे इतने मजबूर होते हैं या उनके यहाँ धन का इतना अभाव होता है कि उनको अगले ही दिन अपने बच्चों का पालन पोषण करने के लिए, अपने परिवार का गुजारा चलने के लिए, अपने काम धंधे के लिए निकलना ही पड़ता है। इसका अर्थ ये हुआ कि दुख मनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ अमीरों को है, गरीबों को नहीं। तो पढ़ते हैं कहानी दुख का अधिकार। कहानी शुरू करने से पहले लेखक ने कहानी के पहले गद्यांश में सभी पाठकों को पोशाक के बारे में बताया है, अर्थात मनुष्य के जीवन में पोशाक का क्या महत्व है, पोशाक का मनुष्य के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये जो इस प्रकार है। मनुष्य की पोशाकें उन्हें विभिन्न श्रेणियों में बांट देती है। श्रेणी का मतलब विभिन्न वर्गों में। प्राय पोशाक ही समाज में मनुष्य का अधिकार और उसका दर्जा निश्चित करती है। मनुष्य का दर्जा, मनुष्य की हैसियत पोशाक के द्वारा ही पता चलती है। वह हमारे लिए अनेक बंद दरवाजे खोल देती है। इस वाक्य को हम ऐसे समझेंगे कि अगर हमें अपने जीवन में सफलता प्राप्त करनी होती है तो हमारा ड्रेसिंग सेंस भी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है कि हमने किस तरह के कपड़े पहन रखे हैं। तो पोशाक हमारे लिए अनेक बंद दरवाजे खोल देती है। परंतु कभी ऐसी भी परिस्थिति आ जाती है कि हम जरा नीचे झुककर समाज की निचली श्रेणियों की अनुभूति को, उनके सुख दुख को, उनके दुख दर्द को समझना चाहते हैं, तो उस समय यह पोशाक ही बंधन और अड़चन बन जाती है। बंधन और अड़चन बन जाती है। इसका मतलब होता है पोशाक बाधक बन जाती है। अगर हम अपने से नीची श्रेणी या निचले वर्ग से बातचीत करना चाहते हैं तो पोशाक हमें उनसे बात करने नहीं देती।
आगे का वाक्य इस प्रकार है कि जैसे वायु की लहरें कटी हुई पतंग को सहसा भूमि पर नहीं गिर जाने देती, मतलब जब तेज हवा चलती है और पतंग कट जाती है और कटी पतंग धड़ाम से नीचे नहीं गिर सकती, उसी तरह हमारी पोशाक भी हमें, हम उसी तरह खास परिस्थितियों में हमारी पोशाक भी हमें झुक सकने से रोके रहती है। अर्थात इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि अपने से नीची जाति के लोगों से जब हम बात करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा पहने हुए ब्रांडेड कपड़े हमें उनसे जो है बात करने से रोकते हैं। तो कब जो है इस पाठ में लेखक ने यह बताया है कि पोशाक जो है हम सबको अपने से नीची जाति के लोग, नीच से निचली जाति या निचले वर्ग के लोगों से बात करने में रोकती है, बात करने से रोकती है। पाठ का दूसरा गद्यांश इस प्रकार है। बाजार में फुटपाथ पर कुछ खरबूजे डलिया में और कुछ जमीन पर बिक्री के लिए रखे जान पड़ते थे। खरबूजों के समीप एक अधेड़ उम्र की औरत बैठी रो रही थी। खरबूजे बिक्री के लिए थे, परंतु उन्हें खरीदने के लिए कोई कैसे आगे बढ़ता। खरबूजों को बेचने वाली तो कपड़े से मुंह छिपाए, सिर को घुटनों पर रखे फफक फफक कर रो रही थी। इस गद्यांश को इस तरह समझ सकते हैं कि एक बार लेखक बाजार गए थे और उन्होंने वहां का नजारा कुछ इस तरह देखा कि एक औरत फुटपाथ पर अपने आगे डलिया रखे, डलिया समझते ना बच्चों, बास्केट, टोकरी, खरबूजे बेचने के लिए जो है बैठी थी। टोकरी आप देखते होंगे कि कुछ लोग जो है खाद्य पदार्थों को टोकरी में रखकर बैठते हैं और कुछ ठेले आदि में रखकर। तो इस तरह से वो महिला टोकरी में कुछ खरबूजे लिए बैठी थी और उनको जो है कोई भी खरीद नहीं रहा था और वह अपना सिर घुटनों पर रखे लगातार रोए जा रही थी। अब वो औरत क्यों रो रही थी, क्या कारण था कि कोई उससे खरबूजे नहीं खरीद रहा था? इसका कारण तो हम आगे जानेंगे। इससे पहले हम समझेंगे कि बाजार में अन्य दुकानदार भी थे, वे सब उस बुढ़िया का दुख दर्द क्यों नहीं दूर कर पा रहे थे, वे उसके साथ किस तरह का व्यवहार कर रहे थे, वो हम समझेंगे पाठ के तीसरे गद्यांश से, जो कि इस प्रकार है। चूंकि स्वयं लेखक भी बाजार में मौजूद थे, मार्केट में थे, और वह भी उस बुढ़िया से, उस अधेड़ उम्र की महिला से बात क्यों नहीं कर पाए, उस गरीब से क्यों नहीं बात कर पाए, तो यह हम समझते हैं पाठ के तीसरे गद्यांश से कि पड़ोस की दुकान के तख्तों पर बैठे या बाजार में खड़े लोग घृणा से उस स्त्री के संबंध में बात कर रहे थे। उस स्त्री का रोना देखकर मन में एक व्यथा सी उठी, पर उसके रोने का कारण जानने का उपाय क्या था?
फुटपाथ पर उसके समीप बैठ सकने में मेरी पोशाक ही व्यवधान बन खड़ी हो गई। यहाँ मेरी शब्द जो है वो लेखक के लिए आया है। लेखक स्वयं उस बुढ़िया से उसके रोने का कारण नहीं जान पाए। क्यों? क्योंकि लेखक ने अच्छी पोशाक यानी अच्छे कपड़े पहन रखे थे और जैसा कि मैंने पहले समझाया था कि अच्छे पोशाक, अच्छे कपड़े, अच्छी पोशाक हमें हमारे से नीचे वर्ग या गरीब वर्ग से बात करने से रोकती है। इसलिए लेखक भी उस बुढ़िया के रोने का कारण नहीं जान पाए। उसके समीप बैठकर उससे हमदर्दी, उससे सहानुभूति या उससे संवेदना नहीं प्रकट कर पाए। और अन्य लोग भी जो है वो उस पर जो है बहुत बड़ी, बहुत ही टिप्पणियां जो है उस महिला पर की जा रही थी। अनेक लोग जो मार्केट में थे, जो दुकानदार थे, वो महिला पर टिप्पणियां कर रहे थे। कोई कह रहा था, एक आदमी जो था उसने घृणा से थूकते हुए कहा, क्या जमाना है, जवान लड़के को मरे पूरा दिन नहीं बीता और यह बेहया दुकान लगा के बैठी है। दूसरे साहब अपनी दाढ़ी खुजाते हुए कह रहे थे, अरे जैसी नीयत होती है अल्लाह भी वैसी ही बरकत देता है। सामने के फुटपाथ पर खड़े एक आदमी ने दिया सलाई की तिल्ली से कान खुजाते हुए कहा, अरे इन लोगों का क्या, ये कमीने लोग रोटी के टुकड़े पर जान देते हैं, इनके लिए बेटा बेटी खसम लुगाई धर्म ईमान सब रोटी का टुकड़ा है। परचून की दुकान पर बैठे लाला जी ने कहा, अरे भाई उनके लिए मरे जिए का कोई मतलब न हो, पर दूसरे के धर्म और ईमान का तो ख्याल रखना चाहिए। जवान बेटे के मरने पर तेरह दिन का सूतक होता है और वह यहाँ सड़क पर बाजार में आकर खरबूजे बेचने बैठ गई। हजार आदमी आते जाते हैं, कोई क्या जानता है कि इसके घर में सूतक है, कोई इसके खरबूजे खा ले तो इसका ईमान धर्म कैसा है रहेगा, क्या अंधेर है। तो बच्चों, इन गद्यांशों को पढ़कर आप लोगों के मन में ये जिज्ञासा उत्पन्न हुई होगी कि सभी लोग उस बेचारी औरत के साथ ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे थे। तो मैं आपको बता रही हूँ कि उस खरबूजे बेचने वाली महिला का इकलौता जवान बेटा था और उसकी मृत्यु हो गई थी और उसकी मृत्यु के अगले ही दिन वह खरबूजे बेचने बाजार में आ गई थी। और ऐसा माना जाता है कि घर में किसी भी सदस्य की अगर मृत्यु हो जाती है तो तेरह दिन का सूतक लग जाता है। सूतक मतलब कोई उस घर के सदस्यों का टच किया हुआ दाना पानी ग्रहण नहीं करता, और अगर ऐसा कर भी लेते हैं तो धर्म भ्रष्ट होने का डर रहता है, अर्थात पाप लगता है। चूंकि उस महिला के यहाँ भी सूतक था और उस सूतक काल में वह बाजार में खरबूजे बेचने आ गई थी, इसलिए सभी लोग उससे घृणा कर रहे थे और कोई भी उससे खरबूजा भी नहीं, खरबूजे भी नहीं ले रहा था।
अब अगले गद्यांशों में जानेंगे कि उसके बेटे की मृत्यु कैसे हुई। तो पास पड़ोस की दुकानों से पूछने पर पता लगा उसका तेईस बरस का जवान लड़का था। घर में उसकी बहू और पोता पोती है। लड़का शहर के पास डेढ़ बीघा ज़मीन में कचियारी करके परिवार का निर्वाह करता था। खरबूजों की डलिया बाज़ार में पहुंचाकर कभी लड़का स्वयं सौदे के पास बैठ जाता, कभी माँ बैठ जाती। कचियारी कचियारी का मतलब होता है बच्चों खेती करना, फल सब्ज़ियाँ आदि उगाना। इस प्रकार वह अपने परिवार का गुजारा करता था। लड़का परसों सुबह मुँह अंधेरे बेलों में से पके खरबूजे चुन रहा था। गीली मेड़ की तरावट में विश्राम करते हुए एक सांप पर लड़के का पैर पड़ गया। सांप ने लड़के को डस लिया। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जब अंधेरे में लड़का खरबूजे चुनने गया तो गीली मेड़ मेड़ यानी खेतों पर, खेतों में मिट्टी से एक बाउंड्री बनाई जाती है, उसको मेड़ कहते हैं। उस गीली मेड़ में पर एक सांप विश्राम कर रहा था और अंधेरा होने के कारण लड़का सांप को देख नहीं पाया और सांप ने उसको डस लिया। लड़के की बुढ़िया माँ बावली होकर ओझा को बुला लाई। झाड़ना फूंकना हुआ, नागदेव की पूजा हुई। पूजा के लिए दान दक्षिणा चाहिए, सो घर में जो कुछ आटा और अनाज था वो दान दक्षिणा में उठ गया। माँ, बहू और बच्चे भगवाना से लिपट लिपट कर रोए। भगवाना जो एक दफे चुप हुआ तो फिर न बोला, सर्प के विष से उसका सब बदन काला पड़ गया था। तो इस प्रकार भगवाना की मृत्यु हो गई सांप के डसने से। भगवाना की माँ ने उसका इलाज कराने की, करवाने की बहुत कोशिश की। ओझा को बुला लाई। ओझा किसे कहते हैं बच्चों? ओझा मतलब झाड़ फूंक जादू आदि करने वाले से, तो करने वाले को ओझा कहते हैं। लेकिन उस ओझा के उपायों का भगवाना पर कोई असर नहीं हुआ और उसकी मृत्यु हो गई। और घर में वैसे ही तंगी थी, गरीब परिवार था, तो घर में जो भी थोड़ा आटा आदि बचा हुआ था वो उस ओझा को दक्षिणा यानी उसकी फीस देने में चला गया। आगे के गद्यांश इस प्रकार है। जिंदा आदमी नंगा भी रह सकता है, परंतु मुर्दे को नंगा कैसे विदा किया जाए? उसके लिए तो बजाज की दुकान से नया कपड़ा लाना ही होगा, चाहे उसके लिए माँ के हाथों के छन्नी कंकना ही क्यों न बिक जाए। मतलब ये है कि एक बार जब मनुष्य की को क्रियाक्रम के लिए विदा किया जाता है, उसकी अर्थी उठाई जाती है, तो उसके लिए कफन का होना नितांत आवश्यक होता है।
तो भगवाना के कफन की व्यवस्था करने के लिए उसकी माँ के हाथों में जो थोड़े बहुत जेवर थे, छन्नी कंकना आदि, वो सब बिक गए। भगवाना परलोक चला गया। घर में जो कुछ चुन्नी भूसी थी सो उसे विदा करने में चली गई। थोड़ा बहुत अनाज आदि वो था जो उसको विदा करते में करने में चला गया। बाप नहीं रहा तो क्या? लड़के सुबह उठते ही भूख से बिलबिलाने लगे। दादी ने उन्हें खाने के लिए खरबूजे दे दिए, लेकिन बहू को क्या देती? बहू का बदन शरीर बुखार से तवे की तरह तप रहा था। अब बेटे के बिना बुढ़िया को दुवन्नी चवन्नी भी कौन उधार देता। भगवाना के बच्चे सुबह उठते ही भूख से बिलबिलाने लगे। दादी ने खरबूजे दे दिए और उनकी भूख को शांत करने की कोशिश की। भगवाना की वाइफ, उनकी पत, उसकी पत्नी का शरीर जो है बुखार से तप रहा था, उसका इलाज करवाने के लिए उस बुढ़िया के पास कुछ भी बचा नहीं था और इसीलिए वह उसको कोई उधार देने वाला भी नहीं था, क्योंकि उसका एकमात्र बेटा कमाने वाला था और उसकी मृत्यु हो चुकी थी। उधार को चुकाने की कोई गुंजाइश नहीं दिखी लोगों को, इसलिए उसको किसी ने उधार भी दे, देने की कोशिश नहीं की। इस तरह से बुढ़िया रोते रोते और आंखें पोंछते पोंछते भगवाना के बटोरे हुए खरबूजे डलिया में समेट कर बाजार की ओर चली गई और अब चारा भी क्या था। और इस तरह से हमने समझ लिया कि वह बाजार में बैठी बैठी फफक फफक कर क्यों रो रही थी, उसके रोने का क्या कारण था और रो आने की, खरबूजे बेचने की क्या मजबूरी थी, ये आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया होगा। अब जब जैसे ही लेखक ने उसकी सारी परिस्थिति को समझा तो उसे अपने पड़ोस में रहने वाली एक संभ्रांत यानी अमीर महिला की याद आ गई। उस अमीर महिला ने भी अपना जवान बेटा खोया था। जिस तरह से इस गरीब बुढ़िया ने अपना बेटा खोया था, उसी तरह उस अमीर बुढ़िया ने भी अपना जवान बेटा खोया था। लेकिन वह अमीर थी, इसलिए उसको दुख मनाने का पूरा पूरा अधिकार था। वह दिन रात रोती रहती थी और वह अढ़ाई महीने तक बिस्तर से नहीं उठी थी। उन्हें पंद्रह पंद्रह मिनट पुत्र वियोग से मूर्छा आ जाती थी और मूर्छा न आने की अवस्था में आंखों से आंसू न रुक सकते थे। दो दो डॉक्टर हर दम सिरहाने बैठे रहते थे। हर दम सिर पर बर्फ रखी जाती थी और शहर भर के लोगों के मन उस पुत्र शोक से द्रवित हो उठते थे।
आप अंतर समझिए बच्चों, वो अमीर महिला थी, उसने भी अपना बेटा खोया था और वह गरीब थी, उसने भी अपना बेटा खोया था। लेकिन अमीर होने के कारण शहर भर के लोग उससे सहानुभूति प्रकट करने आते थे, उससे संवेदना रखते थे और उसके यहाँ दो दो डॉक्टर उसकी जो है उसका इलाज करने के लिए बैठे रहते थे। लेकिन एक गरीब माँ जिसका कोई सहारा नहीं था, उसे अपने बच्चों की भूख शांत करने के लिए अगले ही दिन खरबूजे बेचने आना पड़ा था। तो जब लेखक के मन को सूझ का रास्ता नहीं मिला तो बेचैनी से उनके कदम तेज हो जाते हैं और उसी हालत में नाक ऊपर उठाए राह चलतों से ठोकरे खाते में चला जा रहा था। मतलब लेखक चले जा रहे थे और वे सोच रहे थे कि शोक करने, गम मनाने के लिए भी सहूलियत चाहिए। सहूलियत यानी सुविधा होनी चाहिए और दुखी होने का भी एक अधिकार है। तो इस तरह से हम समझते हैं कि दुख होना भी, दुखी होने का भी एक अधिकार है और वह सिर्फ और सिर्फ किसको है? अमीरों को। गरीबों को, गरीबों के पास न तो दुख मनाने के लिए सहूलियत है और न ही कोई अधिकार। तो इस तरह से इस पाठ से दो बातें हम अच्छे से सीख सकते हैं। एक तो ये झाड़ फूंक जादू टोना करने वाले जो ओझा लोग होते हैं वे पाखंडी होते हैं, ढोंगी होते हैं। हमें कभी भी इन पर विश्वास नहीं करना चाहिए। और दूसरा, ये जितने भी समाज में व्याप्त कुरीतियां हैं हमें उनका भी खंडन करना चाहिए। तो इस तरह से यह दुख का अधिकार जो है वो पूरा हुआ पाठ। और आगे की क्लास में हम नया चैप्टर सीखेंगे। धन्यवाद।